मरठा रक्षन के विशे में अब नया मोड आ चुका है जहां राज्य सरकार ने मनोश जरांगे पाटेल की मांगे पूर्ण कर ली जिस पर प्रतिक्रिया देते हुए उपमुख्य मंतरी देवेंद्रफण नविस ने कहा कि हमें इस बात सी खुशी है कि मरठा रक्षन पर अधान निकलाया जहां कानों द्वारा कुन्वी परमान पत्र मिलने की आसानी हो रही है इस वक्त उन्होंने मनोश जरांगे पाटिल का अभिनंदन करते हुए कहा कि सविदान की तहत होने वाली चीजों का मान किया जा रहा है मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि ये जो मराठा समाज का एक प्रशना और जिसके उपर आंदोलन चल रहा था मार चल रहा था उस पर हम लोगों ने एक सोलूशन निकाला है हमारे मुझे मंत्री जी ने एक बहुत अच्छा निरने लिया है जिसके कारण जो आंदोलन करता थे श्री मनोज जरांगे पाटिल इन्हों ने भी उसको माननेता दी है और विशेश रूप से मराठा समाज में जिनके पास कुड़ूमी इस प्रकार की जिनकी कही न कहीं एक प्रकार से इंट्री आई हुई है ऐसे लोगों को सर्टिफिकेट मिलना ये कारूनन भी सही है लेकिन वो मिल नहीं पा रहा था अब ये जो निरने हमने लिया है इसके कराण आसानी से उनको मिल पाएगा और ये सारा निरने लेते समय हम लोगों ने ये भी प्रयास किया है कि किसी भी प्रकार से OBC के उपर कोई अन्यान न हो तो उस प्रकार से इस निरने को लिया गया है और मैं आंदोलक श्री मनोज जरांगे पाटिल इनका भी अभिनंदन करना चाहूंगा कि उन्होंने भी समविधान के तहट ये सुप्रीम कोट के ओर्डर के तहट जो चीज हो सकते हैं उसी चीज को उन्होंने